जी, हेलो दोस्तों, मैं हूं Qamar Cheema. उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। अ, दोस्तों इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं India-Canada के हवाले से और इंडिया कह रहा है कि we are losing patience. Canada ने अ, इंडिया के तब छः जो डिप्लोमेट्स थे इन उनको अनाउंस किया एज पर्सन ऑफ इंटरेस्ट जब और उस पर उन्होंने कहा कि इंडियन गवर्नमेंट को कि इनकी जो डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी है ये विड्रॉ करें ताकि हम इनसे सवाल जवाब कर सकें। इंडिया ने कहा कि हम इनकी डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी विड्रॉ नहीं करेंगे। और अब कल से मैं देख रहा था तकरीबन 45 मिनट्स की जो है वो जस्टिन ट्रूडो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आधी फ्रेंच में थी, आधी इंग्लिश में थी। सो टोटल को 20-25 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी along with the foreign minister और उनके एक मिनिस्टर साहब हैं for I think social security और समथिंग रिगार्डिंग that. बहरहाल वो एक uh, जिसे आप समझ लें कि एक एक इस वक्त एक जिसे कहेंगे ना एक डिप्लोमेटिक ब्लो है to India and Canada both. दोनों मुल्क जो हैं वो एक दूसरे को वो जिसे कहते हैं ना चौक चौराहे में आके खड़े हो गए हैं। और जो इंडिया ने किया कि the moment last time Canadians ने पार्लियामेंट में खड़े होकर बात की, इंडिया ने कहा जी यहाँ से आप चले जाएं, बहुत सारे डिप्लोमेट्स को निकाल दिया। So this is one of the craziest story. ठीक है जी। uh, अब देखें ये पिछले साल जून में है जो है वो स्टार्ट हुआ ऑलमोस्ट, जब हरदीप निज्जर जो था वो कत्ल हुआ, खालिस्तान मूवमेंट को वो सपोर्ट करने वाला है। मैं कल रात कैनेडियन मीडिया को देखता रहा। अच्छा, पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि pakistan की जो SCO है, दुनिया SCO को छोड़ के India-Canada के चक्कर में पड़ गई है। डिस्कशन इंडिया वो pakistan के अंदर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन होनी थी, लेकिन सारी दुनिया शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को भूल भाल के वो चल पड़ी है इंडिया और कनाडा के चक्कर में। खैर वो सारी डिस्कशन, वो सारी pakistan की जो जितनी भी एफर्ट है लगता है कंप्रोमाइज़ हो रही है, लेकिन यही शुक्र है एक दिन पहले आज, क्योंकि pakistan चाहता है कि हमारी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो इवेंट है जिसमें जयशंकर भी आ रहे हैं, तो वो उसके ऊपर थोड़ा सा अटेंशन हो। देखते हैं क्या होता है। मैं एक चीज़ आपको बता दूं, इस वक्त इंडिया और Canada when it comes to information, तो अगर इंडियंस सौ स्टोरी करते हैं तो कैनेडियन एक स्टोरी करते हैं। इंडिया का मीडिया इतना हैवी ड्यूटी मीडिया है इंडिया का कि जब, और ये कल रात ट्रूडो ने वहां पे बात की थी, बाय the way Trudeau ने ये कल रात वहां पे बात की थी, उसने कहा था भैया ये जो है ना मुझ पे डायरेक्ट भी आ, मुझे टारगेट किया गया है। ये ज़ाहिर बात है उसको समझ आ गई थी कि हमारा जो मीडिया है वो हमें सपोर्ट नहीं करता, लेकिन इंडियन जो मीडिया है वो इंडियन गवर्नमेंट को हर लिहाज से सपोर्ट करता है। सो so, अब हो ये रहा है कि जो लेटेस्ट अपडेट है, SCO का जो शोडाउन है वो कमज़ोर हुआ हुआ है। ग्लोबल पॉलिटिक्स में it's all about India Canada का मसला। अब वेस्टर्न वर्ल्ड सारी की सारी इस बात पे कन्विंस है, वेस्टर्न वर्ल्ड कन्विंस है कि जो कनाडा कह रहा है वो सही कह रहा है। और मेरी असेसमेंट ये है, मैं इसको पहले भी आपसे ये कह चुका हूँ कि अमेरिकन्स ने ये सब कुछ करवाया है कनाडा से, आ, और उन्होंने सबने ये कहा है कि जो कैनेडियन फॉरेन मिनिस्टर ने जो कल रात प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला कि हम जो फाइव आइज और जी सेवन है इन दोनों को इन्फॉर्म किया है कि इंडिया क्या कह रहा है, और वो ये भी कह रहे हैं there is a possibility we can go for sanctions against India on one way or the other. अब क्वेश्चन ये है कि ये जो इंडियंस क्या कहते हैं, इंडियंस के का कहना ये है, वो कहते हैं जी कि आप देखें कि जो जो कैनेडियन फॉरेन हमारे जो एम्बेसडर हैं, हाई कमिश्नर हैं, उनके बारे में आ, किस तरह उनकी एफिजीज जलाए जा रहे हैं, ठीक है जी। और वो कह रहे हैं जी टेररिज्म, सेपरेटिज्म। अब दुनिया एक चीज़ में तो ज़ाहिर बात है इंडिया के साथ शुरू में खड़ी हुई, जब इंडिया ने pakistan का बात किया जी टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म, क्योंकि अफ़गानिस्तान में चीज़ें चल रही थी तो लोगों ने कहा जी ठीक है जी ये टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं। वो याद होगा कारगिल, सो एक history बनी पिछले 20 साल 25 साल में दुनिया को इस चीज़ को डाइजेस्ट करने में, ठीक है। अब इंडिया ने जब ये कहना शुरू किया ना कनाडा टेररिज्म करा रहा है, कनाडा सेपरेटिज्म करा रहा है, तो लोगों को वेस्ट में समझ नहीं आई कि ये कनाडा टेररिज्म को कैसे सपोर्ट करता है। सो ऑब्वियसली जैसे मैंने आपको बताया ना, pakistan के केस में तो वो कहेंगे कि जी ठीक है कश्मीर का प्रॉब्लम था, दोनों मुल्कों के मसले हैं, जंगें हो चुकी हैं, कारगिल हुआ, you know सारा एक पूरा एक सीक्वेंस बना over the period of time, रोजाना कश्मीर में कोई टुक टाक होती थी। हाउ टू एस्टैब्लिश दिस कि जो कनाडा है वो कैसे दहशतगर्दी को सपोर्ट करता है। अब ज़ाहिर बात है इंडियंस का एक ही मौक़िफ़ था कि आप ये जितने भी खालिस्तानी हैं, जब ये यहाँ से भागते हैं वो जाकर कनाडा में पनाह लेते हैं। इस चीज़ की ज़ाहिर बात है दुनिया थोड़ी सी एक वो जिसे कहते हैं ना मुश्किल में आ गई कि क्या करें और क्या ना करें, ठीक है जी। सो ये एक चीज़ है। इंडियंस ये तो बात अभी कह रहे हैं कि ट्रूडो की बातों को इग्नोर करें, ये पीआर है। ये देखें, ये पीआर नहीं है, this is not just public relation है, this is coming from from Five Eyes, this is coming from G seven. और मैं आपकी इतला के लिए आपको खबर दे दूं, इंडिया ने पन्नू असैसिनेशन की टीम के हवाले से अपनी टीम वॉशिंगटन 15 अक्टूबर को भेज दी है।
जी, ये द हिंदू ने स्टोरी की हुई है। द हिंदू के रिपोर्टर हैं श्री राम लक्ष्मण। उन्होंने ये कहा है कि जो यूएस डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस है, जो उन्होंने ये कहा था कि इंडियन गवर्नमेंट के एम्प्लॉय जो हैं वो डायरेक्ट इन्वॉल्व हैं इस सारे केस के अंदर, ठीक है। और इसके अलावा मेरी असेसमेंट और मेरी खबर ये भी मुझे मिली है, ठीक है, कि जो आ, क्या नाम है उसका, आ, इंडिया ने कई लोगों को भी पकड़ा है, इंडिया ने कई लोगों को भी पकड़ा है। और ये जो वो जिसे कहेंगे ना, आ, ये कोई ये कोई छोटी खबर नहीं है। इंडिया ने किसको पकड़ा है और किसको इंडिया कह रहा है? इंडिया कह रहा है, ये इंडियन मीडिया कह रहा है, ये मैं नहीं कह रहा, ठीक है जी। इंडियन मीडिया कह रहा है कि आ, त, कुछ ऐसे लोगों को पकड़ा है हमने, ठीक है, आ, जो इन्वॉल्व थे आ, ये पन्नू केस के अंदर, लेकिन वो लोग जो हैं, this is what Indians are saying, वो लोग एजेंसी छोड़ चुके थे, वो लोग एजेंसी छोड़ चुके थे। अब इसका मतलब ये है कि उनको, इंडियंस को इस चीज़ का तो समझ आ गई है, ठीक है, कि हमें बंदों को अमेरिकन्स बंदे मांग रहे हैं, अमेरिकन्स बंदे मांग रहे हैं। इंडिया ने अपनी टीम ऑलरेडी वॉशिंगटन भेज चुकी है, भेज दी है, ठीक है जी। दूसरी तरफ इंडिया ने कुछ लोगों को अमेरिकन्स को बताने के लिए पकड़ा है और कहा है जी कि हमारी कस्टडी में है, दिस एंड दैट. लेकिन वो जो लोग हैं जिनको पकड़ा गया होगा या उन जिनको कस्टडी में लिया होगा, वो उनके अपने लोग हैं, ज़ाहिर बात है। अब वो कह रहे हैं कि हमने जिन लोगों को पकड़ा है हम इंक्वायरी कर रहे हैं, क्योंकि अमेरिकन्स की डिमांड एक ही होनी है कि जी ये लोग जो हैं ये हमें वाप दिए जाएं। या आपको पता है अमेरिकन्स तो सीधा सीधा कहते हैं कि जनाब ये हमें हमें चाहिए लोग, ठीक है। सो अब उन्होंने एक तो उन्होंने बंदे पकड़े हैं, अपने ही बंदों को गिरफ्तार किया है, ठीक है। दूसरा उन्होंने अपनी टीम अमेरिका भेजी है। ये बेसिकली उन्होंने अमेरिकियों को ठंडा करने के लिए टीम भेजी है। मैं आपको अगर अंदर की स्टोरी सुनाऊं, उनको ठंडा करने के लिए भेजी है, बिकॉज उनको पता है कि आ, हम कनाडा के साथ तो जो मर्जी करें, अमेरिका के साथ आप नहीं कर सकते। ये this is what they are saying. आप कनाडा के साथ तो जो उसके साथ अमेरिका के साथ के साथ आप हर सब कुछ वो नहीं कर सकते कि यार ये याद रखिएगा।
ठीक है जी। सो इसलिए आप देखें इंडियन मीडिया जो है वो उसने, आप देखें अगर एक स्टेटमेंट आती है ना कनाडा से, तो इंडियन मीडिया कनाडा की वो जो स्टेटमेंट्स है, ये देखें, ये चीज़ मुशर्रफ को 1999 में भी फेस करनी पड़ी थी। जब मुशर्रफ साहब जो है उसने कहा कि कारगिल वॉर हुई, तो जो इंडिया का नैरेटिव था वो pakistan से बहुत मजबूत था, क्योंकि pakistan का मीडिया ही कोई नहीं था, एक टीवी था, तो क्या करें, उन्होंने कहा मीडिया खोल दो। So India was a reason behind Pakistan media freedom. ये ये भी एक स्टोरी है, आप देख लें, ठीक है। इंडिया बेसिकली एक फ्रीडम थी, रीजन थी, और वो कारगिल का इंसिडेंट। आज मैंने अगर ये कैनेडियन वर्जन ढूंढना हो तो या आपको कनाडा की वो कुछ सरकारी वेबसाइट मिलेगी, एक आधा कोई टीवीटी CBC Canada मैंने देखा, उसके अलावा मुझे कनाडा में कोई चीज़, या फिर या फिर ये है कि तमाम जो वेस्टर्न मीडिया और प्रेस है वो कनाडा के साथ खड़ी हुई है, ठीक है। अब वो कैनेडियन का जो पर्सपेक्टिव है वो ये है जी कि इंडिया हमारा Stretegic पार्टनर है, ये वो कहते हैं। अच्छा, India is a strategic partner, लेकिन वो साथ में ये कहते हैं कि ये जो transnational repression and transnational killing है इसको हम अलाउ नहीं करेंगे, ठीक है। सो वो देखें, वो जिसे कहते हैं ना, क्या Justin Trudeau, is Justin Trudeau lying? Question ये है। Is Canadian government lying? If they are lying, what are they lying for? क्यों झूठ बोल रहे हैं वो, एक सवाल है। And what India is saying कि नहीं नहीं हमने नहीं किया। Are Indians lying? Why are they lying? Why will they do so? ये बहुत सारे सवाल हैं, ठीक है जी। अब जो अ, इंडिया ने, आपको पता है, भी कैनेडियंस एक्सपेल कर दिए। जैसे ही कनाडा ने ये कहा कि आप अ, इन छह बंदों की डिप्लोमेटिक वो करें, हटाएं, इंडियंस ने कहा जी कि हम नहीं हटाएंगे, इंडिया ने उनको वापस बुला लिया। इससे पहले कि इंडिया उनको वापस बुलाता, कैनेडियंस ने उनको एक्सपेल कर दिया। ये खबर है, ये खबर है कि जब इंडिया ने कहा कि हम इनकी डिप्लोमेटिक वो नहीं करेंगे। अब देखें इसमें अब किसने किसको पहले लेटर लिखा, इंडियंस कहते हैं कि हमने पहले पहले बुला लिया, कैनेडियंस कहते हैं कि हमने पहले एक्सपेल कर दिया। साथ ही उन्होंने छह कैनेडियंस को भी यहां से एक्सपेल कर दिया। इस वक्त इंडिया और कनाडा दुनिया के वो जिसे कहते हैं ना चौराहे के अंदर खड़े हुए हैं। ये डिप्लोमेटिक डिस्ट्रप्शन है, बहुत बड़े लेवल की डिप्लोमेटिक डिस्ट्रप्शन है, ये कोई मजाक नहीं है, ठीक है ना जी। बहुत बड़े लेवल पे ये ये कोई आ, अ, अभी जिसे कहेंगे ना ये चीज़ें आम बंदे को शायद अभी समझ ना आए, लेकिन it will it will take some time. अब इंडियन जो है पुलिस या इंडियन गवर्नमेंट जो है वो क्या कर रही है, वो जितने भी खालिस्तानी या जो खालिस्तान के सपोर्टर थे जो इंडिया से निकले हैं, उन तमाम की उन तमाम की तमाम की जो है ना वो पोजीशन उसको देखते हुए करते हुए आ, वो क्या कर रहे हैं कि आ, वो ये कह रहे हैं कि अब देखें इंडियंस को इस चीज़ का पता है, ठीक है, कि यहाँ पे किसी न किसी लेवल पे कोऑपरेट तो करना पड़ेगा, किसी न किसी लेवल पे कोऑपरेट करना पड़ेगा। सो अमेरिका के साथ करो, कनाडा के साथ ना करो, कनाडा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन इंडियंस ये भी मानते हैं इस चीज़ को कि उनको इस चीज़ का कोई पता नहीं था कि जो कनाडा बोल रहा है ये अमेरिका के पास भी इसकी इतने बड़े पैमाने पे इंफॉर्मेशन मौजूद है, अमेरिका की भी इसकी इसके पास इतने बड़े पैमाने पे इंफॉर्मेशन मौजूद है, ठीक है जी। आ, वो कहते हैं हमें अंदाज़ा नहीं था, हमें नहीं पता था कि ये सारी की सारी चीज़ें हैं। बहरहाल एक चीज़ तो है, जैसे मैंने बताया, कैनेडियंस कहते हैं कि हम होमिसाइड नहीं होने देंगे, ट्रांसनेशनल रिप्रेशन नहीं होंगे, इंडिया एक फंक्शनिंग डेमोक्रेसी है, इंडिया रशिया चाइना ईरान की तरह नहीं है, so why India did all that, so India strategic partner है। ये सारी की सारी चीज़ें वो कर रहे हैं, हमारे पास क्रेडिबल एविडेंस है। अब वो जिसे कहते हैं ना कि इंडिया ने ये कैसे अलाउ कर दिया जो इंडिया ने अलाउ किया है, ठीक है जी, ये सारी की सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं। अब देखिए एक एक चीज़ जो जो मैं देख रहा हूँ इस सारे सिचुएशन में, सारे सिनेरियो के अंदर, ठीक है, एक तो चलो हमें नुकसान ये हो रहा है जो ये हो रहा है, लेकिन ओवरऑल क्या वेस्टर्न वर्ल्ड ट्रूडो की स्टोरी सुनेगी या प्राइम मिनिस्टर मोदी की स्टोरी सुनेगी? मेरा ख्याल है the best India can do is Jaishankar साहब अपना वर्जन रखेंगे। और आज अगर जयशंकर साहब इस्लामाबाद आ रहे हैं, जो कि उन्होंने आना है, तो वो जितना सौ दो सौ सहाफ़ी आया हुआ है इंडिया का या अमेरिका का, या सॉरी अमेरिका कह रहा हूँ, सारे एस सी ओ के वर्ड से, उन्होंने एक ही सवाल जयशंकर से करना है। उन्होंने एस सी देखें pakistan की इंडिया के बायलैटरल्स तो हैं कोई नहीं, तो किसके बारे में बात करनी है, तो सर सारे फिर कनाडा के बारे में बात होनी है, ठीक है। अब देखना पड़ेगा कि, कि उनको क्या, या हो सकता है कि उनको इंडियन मीडिया को बुलाना पड़े, ठीक है, इंडियन जो एम्बेसी है यहाँ पे, हाई कमिश्नर जो है वो मीडिया को बुलाए और उनको कहे सवाल करे, ठीक है जी। अब पिछले साल की जितनी भी टेंशन ख़त्म हुई, इंडिया ने क्या रिस्पॉन्स किया कि टिट फॉर टैट, उन्होंने ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੇ ਕੱਢੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕੱਢ ਦਿਓ, उनको कहा जी आप यहाँ से चले जाएं, ये कर लो वो कर ले। इंडिया जो है गुस्से में है, गुस्सा वो कर रहा है, एंग्रीली डिनाई कर रहा है, ठीक है जी। डिप्लोमेटिक ड्रामा भी खड़ा हो गया, लेकिन अमेरिका के साथ इंडिया कोऑपरेट कर रहा है, इंडिया कनाडा को लिफ्ट नहीं करा रहा। जो कल इंडिया कनाडा के हाई कमिश्नर ने कहा था कि इंडिया कहता है एविडेंस दो, हमने एविडेंस दे दी है और अब इंडिया की जवाब है कि वो हमें बताए। और वो कह रहे हैं कि हमारी हुकूमत जो है वो मुसलसल कितनी देर से इंडिया के साथ राब्ते में, लेकिन इंडिया में बता नहीं रहा। ये कैनेडियंस का वर्जन है, व्यू स्टोरी है, ठीक है जी। अब कनाडा ये भी कहता है कि अमित शाह जो है उसने ये ये सारे वायलेंस जो है अगेंस्ट खालिस्तानियों के उसके बारे में कहा, ठीक है जी। अ, और ये चीज़ जो है ये अजीत डोभाल को उन्होंने रिप्रेजेंट की। मैं आपको शुरू से कह रहा था कि ये डोभाल साहब करा रहे हैं, लेकिन कनाडा कहता है कि ये अमित शाह करा रहा है, ठीक है जी। और इट मीन्स कि अगर अमित शाह करा रहा है तो अमित शाह विदाउट अजीत डोभाल साहब की सपोर्ट के या मर्जी के तो नहीं करा सकता ना। या ये है कि अमित शाह वज़ीर आज़म एंड इंटेलिजेंस ब्यूरो ये लगे हुए थे, ठीक है। अ, इंडिया की जो सीक्रेट सर्विस है वो लगी हुई है, या रॉ के लोग लगे होंगे इसके ऊपर, ठीक है जी। अ, अब इंडिया बार बार एक ही चीज़ कह रहा है, रियल एविडेंस नहीं है, बट क्या has India sent its uh, people to uh, Canada the way it sent to United King, uh, United States? ये पंद्रह अक्टूबर को वो जा रहे हैं ना, आज कितनी है, पंद्रह, आज ही मेरा ख्याल है जा रहे हैं वो, ठीक है। सो इंडिया जो है वो अपने लोगों को आज ही भेज रहा है अमेरिका, ठीक है। अब ये जो डिप्लोमेटिक जिसे कहते हैं डिटीरियरेशन है, अ, अब क्या जो कैनेडियन फॉरेन मिनिस्टर सवाल किया गया सैंक्शंस का, क्या सवाल करेंगे? Are they going to sanction Amit Shah? ये एक सवाल है। अगर वो अमित शाह को सैंक्शन करते हैं एज इंडिया के home minister, close aide of prime minister Modi, ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ होगी भाई। देखिए ट्रूडो की जो एक स्ट्रेंथ है ना वो ये है कि वो वो तमाम फाइव आईज एंड जी सेवन के साथ बोल सकता है। जी सेवन में चलो इटली है, जापान है और बाकी वो है, क्या नाम है उसका यार, अ, france है, वो तो बोल सकता है। सो उन्होंने यूके के पीएम केयर स्टार्मर से भी बात की है, बाकी भी वेस्टर्न वर्ल्ड से वो वो वो, वो इन टच है। सो एक जिसे कहेंगे ना, ट्रस्ट मी, एक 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 समझ नहीं आ रही यार वैसे होगा क्या इसका फाइनल नेट कंक्लूजन क्या निकलेगा, समझ नहीं आई इस चीज़ की। फाइनल नेट कंक्लूजन क्या निकलेगा इसकी समझ नहीं आई अभी तक। क्या कर सकते हैं, ठीक है, मोदी साहब क्या कर सकते हैं, ट्रूडो साहब क्या कर सकते हैं, बाकी लोग, इसकी अभी तक कोई समझ नहीं आ रही। आ, लेकिन एक चीज़ की समझ आ रही है दैट इंडिया और जो क्या नाम है उसका कनाडा है, वो बीच दुनिया की जिसे कहते हैं ना चौराहे में आके खड़े हो गए हैं और एक दूसरे को बुरा भला कह रहे हैं। लेट्स सी, ये एक ये एक गैर मामूली चीज़ है। आप इसको देखिएगा, ये एक बिल्कुल गैर मामूली चीज़ है। इसकी क्या इम्प्लीकेशंस होंगी इंडिया के लिए, क्या इम्प्लीकेशंस होंगी कनाडा के लिए। एक चीज़ मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता सकता हूँ, जो इंडियंस कैनेडियंस कर रहे हैं अमेरिका की मर्ज़ी के बगैर नहीं कर रहे, जो कैनेडियंस कर रहे हैं। और इंडियंस को इस चीज़ का तभी पता चला था, मुझे तो शुरू अंदाज़ा था, लेकिन इंडियंस को इस चीज़ का तब पता चला जब पन्नू का इंसिडेंट केस सामने आया। वहाँ से उनको पता चला, ओहो ये तो सारे मिल के तो हमें ये कर रहे हैं, और हमें ये था कि ये सिर्फ कनाडा अकेला है। समझ रहे हैं आप बात को? ठीक है जी। लेट्स सी क्या निकलता है इसमें से, क्या चीज़ें होती हैं। But for a moment it's a matter of great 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 you know tension है। जयशंकर साहब भी आ रहे हैं इस्लामाबाद, और वो देखते हैं कि वो क्या, किस तरह, कैसे चीज़ें अनफोल्ड होती हैं। और आज का दिन जो है pakistan चाहेगा SCO हाईलाइट हो, लेकिन उधर इंडिया कनाडा की जो टेंशन है वो अपनी तरफ चल जाएगी। ठीक है जी। अब देखते हैं कि इंडिया अपने इल्ज़ामात लगाएगा, ज़ाहिर बात है। ठीक है जी। आ, लेकिन इसको जिसे कहेंगे ना, one has to follow this very very deeply, इसको फॉलो करना पड़ेगा।